ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। बहुत सारे लोगों के मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज थे कि भैया जो बेलपत्र होता है उसको खाने का सही तरीका क्या है, जो कि गुरुजी ने बताया। बहुत पहले मैंने गुरुजी की कथा में एक सुना था उन्होंने कि कैसे बताया था कि बेलपत्र हमें कैसे खाना चाहिए, कौन सी पत्ती कैसे खाना है, तो बताऊंगा पूरी बात, लेकिन आप लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। देखो आपको स्क्रीन पर महादेव दिख रहे हैं। आप क्या करेंगे, मान लीजिए आप कितनी भी बेलपत्र महादेव के मंदिर में जा कर के चढ़ाते हो, समर्पित करते हो, ठीक है। एक बेलपत्र को आप लीजिएगा, कोई भी एक बे, एक बेलपत्र लीजिएगा, बेलपत्र कहीं से भी कटी फिटी हुई ना हो, और ले जा करके महादेव के मंदिर में पहले महादेव के यहाँ पर शिवलिंग पे समर्पित कर दीजिएगा, ठीक है। इतना कर दिया। या फिर अगर समर्पित ना कर पाएँ, आपको बेलपत्र ना मिले, तो जो महादेव के मंदिर के यानी कि जो महादेव के शिवलिंग के ऊपर बेलपत्र चढ़ी हो, आपको वहाँ सीधा उठा नहीं लेना है बेलपत्र को, ठीक है। आपको महादेव से प्रार्थना करना है। कैसे करना है, महादेव मुझे इस बीमारी की समस्या है, मुझे यह तकलीफ़ है मेरे जीवन में, मैं आपसे ये चीज़ मांग रही हूँ, बेलपत्र उठा करके ले जा रहा हूँ या फिर ले जा रही हूँ, इसको आप औषधि बना देना और जो भी मेरे शरीर में कष्ट है आप उसको दूर करना, ठीक है। ऐसी प्रार्थना करना और वहाँ शिवलिंग से एक बेलपत्र उठा लेना, ठीक है। अब सुनना बेलपत्र को खाना कैसे है, है ना। बेलपत्र आपने उठाया वहाँ से। अब देखो बेलपत्र भी खाने का एक तरीका है, एक माध्यम है। यहाँ पर आपको एक बहुत ही प्यारी सी बेलपत्र दिख रही है। सबसे पहले आपको ये वाला जो पोर्शन यहाँ का ये वाली पत्ती दिख रही है, सबसे पहले हमें ये वाली पत्ती खानी चाहिए, ठीक है। एक पत्ती खा ली आपने, उसके बाद ये दूसरी वाली जो पत्ती है आपको फिर ये दूसरी वाली पत्ती खानी चाहिए। जब ये पत्ती आपके मुंह में पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए, कूच कूच के आप खा लें, उसके बाद दूसरे नंबर पर ये वाला पोर्शन तोड़िएगा बेलपत्र में से और इसको खाइएगा, ठीक है। और आखिरी में जो बचा हुआ पार्ट है, जो बचा हुआ भाग है बेलपत्र का, उसको उठा करके आप खा लीजिएगा। ये एक तरीका होता है, एक माध्यम होता है बेलपत्र को खाने का। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, देखो एक तो ये बड़ी पत्ती दिखती है, सबसे पहले यही तोड़ के खा लेते हैं, ठीक है। ऐसा अगर आप खा लेते हैं तो कोई नुकसान नहीं करेगा कि अगर अरे मैंने तो खा लिया अब क्या होगा, कोई नुकसान नहीं करेगा। लेकिन देखो जैसे दाल चावल होता है तो हम खाते हैं तो एक तरीके से खाते हैं ना, तो उसी तरीके से बेलपत्र है, हमको भी उसको खाना है प्रसाद के तौर पर, तो एक तरीका है, माध्यम है। तो सबसे पहले ये वाली पत्ती आप खाएं, उसके बाद ये वाली पत्ती खाएं, उसके बाद सबसे अंत में जो बचा हुआ भाग है बेलपत्र का आप उसको वहां पर खा लें। देखो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोगों को थोड़ी सी कड़वी लगती होगी, चिपचिपी लगती होगी बेलपत्र, लेकिन कूच कूच के खाइएगा। ऐसा नहीं कि थोड़ा सा मुंह में रखा और फिर तुरंत फिर अंदर गले के अंदर खा लिया, ऐसा नहीं, थोड़ा सा कूच कूच के खाइएगा। ये एक तरीका होता है, माध्यम होता है। लेकिन जब आप बेलपत्र महादेव के शिवलिंग से उठाएं तो उनसे मांग करके उठाएं, ऐसा नहीं कि जल्दबाजी में गए फटाक से उठा के तुरंत खा लिया, नहीं, उनसे जाएं, प्रार्थना करें, मांगें कि महादेव मुझे ये समस्या है, एक औषधि के तौर पर मुझे आपसे मैं बेलपत्र ले रहा हूं या ले रही हूं, आप मेरी जो भी कष्ट हो उसको दूर करना, ठीक है। कोशिश की है आपको बहुत अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई है लाइक करिएगा, आवाज़ पहली बार आप सुने हैं चैनल सब्सक्राइब करना, कुछ पूछना रहा करें नीचे कमेंट में पूछा करिए। मुझसे फ़ोन पे बातें करने के लिए मुझे आके इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, the natural planet one zero eight. ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।